हेलो दोस्तों, मैं हूं श्रेयांश बाठिया और आप देख रहे हो Banthiya's Training and Consultancy. क्या आपको भी ऑनलाइन पढ़ाते हुए इस तरीके से आपके स्क्रीन में कोई कंटेंट blur करना होता है सो that आपके स्टूडेंट्स को वो दिखे नहीं? आपके पासवर्ड्स हो सकते हैं, लॉगिन डिटेल्स हो सकते हैं, या ऐसा कोई कंटेंट हो जो आपको यहाँ पर हाईलाइट नहीं करना है, तो इस तरीके के ब्लर्स आप डायरेक्टली रिकॉर्डिंग में या फिर लाइव स्ट्रीमिंग में OBS के थ्रू लगा सकते हो बड़े ही आराम से। तो चलिए किस तरीके से ये हो सकता है ये देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये अमेजिंग OBS का प्लगइन है Stream FX। इसके लिंक मैंने ऑलरेडी आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर की हुई है। अब यहाँ पर गो टू डाउनलोड्स पे आपने क्लिक कर देना है और यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद आप गिटहब के वेबसाइट पर डायरेक्टली चले जाओगे और यहाँ से आपने सिंपली क्या करना है, तो यहाँ पर देखिए नीचे जाते ही आपको आपके सिस्टम के हिसाब से, जैसा अगर आप उबुंटू यूज़ करते हो तो उबुंटू, मैक ओएस यूज़ करते हो तो मैक ओएस, या फिर विंडोज़ यूज़ करते हो तो विंडोज़। अब ये विंडोज़ वाला हमने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है और आपको इसे डाउनलोड करने के बाद इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करते वक्त ये विंडोज़ एक सिक्योरिटी नोटिफिकेशन आपको देगा, बट ये एब्सोल्युटली सेफ है, तो इसमें इंस्टॉल करने में कोई भी आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब जैसा ही आप इसे इंस्टॉल कर लेते हो वैसा ही आपको OBS को रिस्टार्ट करना है। और चलिए अब चलते हैं हम OBS के विंडो पर। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमने हमारा एक OBS का सीन ऑलरेडी क्रिएट कर लिया है। अब यहाँ पर बैकग्राउंड में मैंने एक इमेज लगाई हुई है और फेस कैम लगा दिया है। अब यहाँ पर देखिए आपको ये फीचर किस तरीके से मिलता है। तो यहाँ पर आपको एडिशनल फिल्टर्स मिल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए फेस कैम हम ऐड करते हैं। अब यहाँ पर फेस कैम पे राइट क्लिक करने के बाद फिल्टर्स में चलते हैं। अब ऑलरेडी क्रोमा की मैंने ऑलरेडी अप्लाई कर रखा है। अब यहाँ पर प्लस करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो blur करके एक नया आपको फिल्टर मिल चुका है। blur पे आपने क्लिक कर देना है, इसे कर देना है ओके। अब इसका पूरा का पूरा आपको सेटअप मिलता है। अब मैनुअल सेटअप यहाँ पर ओपन कर सकते हो। अलग-अलग टाइप्स यहाँ पर दिए हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल हम बॉक्स ही यूज़ करते हैं और एरिया ही यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर आपको साइज इसकी चेंज करते आएगी। देखिए इस तरीके से ये आप blur बहुत बढ़ा भी सकते हो या फिर जितना आपको रखना है वो इस हिसाब से आप रख सकते हो। अब यहाँ पर मान लीजिए मैंने इतना blur अब भी रखा हुआ है। अब यहाँ पर स्टेप स्केलिंग आप कर सकते हो। स्टेप स्केलिंग मतलब क्या होता है कि आप अलग-अलग देखिए इस तरीके से स्टेप्स क्रिएट कर सकते हो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे, तो वो अलग-अलग डायरेक्शन में blur करता है। अभी के लिए स्टेप स्केलिंग मुझे नहीं करनी है, तो चलिए मैं इसे डीसेलेक्ट कर लेता हूँ। अप्लाई अ मास्क मुझे करना है। अब अप्लाई अ मास्क में देखिए यहाँ पर ऑप्शंस मिलते हैं कि आप एक इमेज ऐड कर सकते हो यहाँ पर, या फिर रीजन या फिर सोर्स। अब ऑब्वियसली मुझे रीजन चाहिए तो मैंने रीजन रखा हुआ है। अब यहाँ पर देखिए जैसा ही आप लेफ्ट एज को आगे लेते जाओगे वैसा ही देखिए इस तरीके से ये मूव हो रहा है। तो अब मैं मान लीजिए मुझे मेरा सिर्फ चेहरा मतलब ही मेरा मुंह यहाँ पर ढक देना है, blur कर देना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हम ऑटोमेटिकली यहाँ पर blur करते जा रहे हैं। तो ये एरिया हम सेलेक्ट कर रहे हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर मेरा सिर्फ मुंह blur आ रहा है और ये blur की साइज भी हम चेंज कर सकते हैं, मतलब blur ज़्यादा भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए सबसे इंटरेस्टिंग फीचर मुझे ये जो लगा है ये है फेदर एरिया। अब फेदर एरिया मतलब देखिए ये कितने शार्प एजेस है इसके। अब यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा सा इसे blur कर लेता हूँ, मतलब भी बढ़ा लेता हूँ, तो ये बहुत ज़्यादा एजी नहीं रहता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने मेरा चेहरा blur कर लिया है। अब यहाँ पर हम क्लोज कर देंगे तो देखिए आपको फाइनल आउटपुट में भी किस तरीके से ये नज़र आने वाला है। अब यहाँ पर मान लीजिए मैंने चेहरा blur कर दिया है, अब ये मुझे नहीं करना है, तो अब सीन टू क्रिएट कर लेते हैं हम लोग। अब हम देखते हैं टेक्स्ट को किस तरीके से आप blur कर सकते हो सिमिलरली। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों सीन टू हमने क्रिएट कर लिया है। यहाँ पर हमने हमारी पीडीएफ ऐड कर ली है और हमारा फेस कैम भी यहाँ पर हमने साइड में रखा हुआ है। अब यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, मान लीजिए मान फर्स्ट पैराग्राफ मुझे नहीं चाहिए, blur कर देना है सो that ये कंटेंट मेरे स्टूडेंट्स को नजर नहीं आए। तो रिकॉर्डिंग के वक्त या लाइव स्ट्रीमिंग के वक्त ही किस तरीके से हम कर सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए हमें पीडीएफ वाला सोर्स फिल्टर करना है, मतलब अभी blur करना है। तो यहाँ पर पीडीएफ वाले सोर्स पर राइट क्लिक करना है, फिल्टर्स पे क्लिक कर देना है, उसके बाद ऐड blur पे क्लिक कर देना है, okay. And similarly apply a mask करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको कौन सा एरिया यहाँ पर रिमूव कर देना है, ये आपने सेलेक्ट कर लेना है। तो देखिए बीच वाला पैराग्राफ हमारा ऑटोमेटिकली blur हो चुका है। अब चलिए हम कर देते हैं इसे क्लोज। अब यहाँ पर आप देख सकते हो सिर्फ बीच वाला पैराग्राफ यहाँ पर पढ़ने में नहीं आ रहा है, बाकी पूरा का पूरा पैराग्राफ मतलब कंटेंट आपको पीडीएफ का पढ़ने में आ जा रहा है। तो आशा करता हूं दोस्तों कि ऑनलाइन ट्यूटोरियल्स बनाने के लिए आपको रिकॉर्डिंग के वक्त या लाइव स्ट्रीमिंग के वक्त ही अगर blur यूज करना है तो आप बड़े ही आराम से इस तरीके से कर पाओ। और ये काफ़ी स्टेबल प्लगइन है दोस्तों। काफ़ी सारे प्लगइन ऐसे होते हैं कि जहां पर आप प्लगइन ऐड करते ही आपका सिस्टम क्रैश हो जाता है, तो यहाँ पर ये एक्सपीरियंस भी मुझे बिल्कुल भी नहीं आया है। तो आशा करता हूं कि आपको ये बहुत फायदेमंद रहने वाला है। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिएगा जरूर। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिएगा, सो that इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक हमेशा पहुंच जाया करे। Thank you.